दुनिया भर में सबसे ज़्यादा मौतें होने का कारण जो होता है वो heart attack है, यानी कि कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस। कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस का मतलब क्या होता है कि अगर आपकी arteries के अंदर कुछ Blockage होना शुरू हो जाता है, उसका कारण कोई भी हो सकता है, तो आपको कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस हो जाते हैं। और अगर आपकी arteries में Blockage होने लगे तो heart attack के साथ साथ आपके दूसरे ऑर्गन्स भी बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, चाहे वो ब्रेन हो, चाहे आपकी लंग्स हो, चाहे आपका लीवर हो, चाहे आपकी किडनीज हो। और अगर कोरोनरी arteries में Blockage हो जाता है तो आपको heart attack आ जाता है, और अगर ब्रेन को सप्लाई करने वाली Artery में Blockage आ जाता है तो उससे फिर आपको stroke हो जाता है, जो पैरालिसिस और फिर लाइफ टाइम डिसेबिलिटीज की तरफ भी लेके चला जाता है। लेकिन आप एक छोटी सी सावधानी से और अपने किचन के सिर्फ एक मसाले से इस खतरे को टाल सकते हैं, बशर्ते आप उसको सलीके से, तरीके से इस्तेमाल करें। तो आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे उस मसाले के बारे में कि किस तरीके से ये इस खतरे को कम करता है और आपको उसको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा मिले और आप अपनी arteries की Blockage को खोल पाए। नेचुरल उपाय अगर आप करेंगे तो हमेशा ये अच्छा है। एलोपैथिक दवाइयाँ आपको फ़ायदा ज़रूर करेंगी, लेकिन वो कुछ साइड इफ़ेक्ट्स लेके भी आते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक, हम थोड़ा डिटेल में इसके बारे में अब बात कर लेते हैं। मैं इतने कॉन्फिडेंस से आपके साथ ये बात क्यों कह रहा हूं, इसका कारण यह है कि मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूं कुछ फाइंडिंग एक साइंटिफिक स्टडी के बारे में और उसके जो कुछ पॉइंट्स हैं उनके बारे में कि किस तरीके से आपको heart attack के खतरे से बचाता है। और जो ये स्टडी छपी थी वो छपी थी journal of Applied Chemistry के अंदर। इस स्टडी के अकॉर्डिंग एक मसाला जिसके अंदर एक केमिकल पाया जाता है जिसको कैप्साइसिन के नाम से जाना जाता है, ये chemical constituents इस मसाले का आपकी arteries के अंदर cholesterol के डिपॉजिट को कम करता है, क्लोटिंग को कम करता है, vasodilator का काम करता है, यानी कि arteries को खोल के रखता है जिससे blood pressure कम हो जाता है। तो अगर आपकी Artery के अंदर Blockage कम हो जाएगा, blood pressure कम हो जाएगा, तो अल्टीमेटली आपको heart attack का खतरा कम हो जाएगा, stroke जैसी बीमारी का खतरा बहुत ज्यादा कम हो जाएगा। तो ऐसा कौन सा मसाला है कि आपको इतने बड़े-बड़े खतरों से बचा सकता है? तो दोस्तों उस मसाले का नाम है Cayenne pepper, जिसको हम हिंदुस्तान में Kashmiri lal mirch के नाम से जानते हैं। इसका बॉटनिकल नेम जो है वो कैप्सिकम एनम होता है और ये जो हमारी शिमला मिर्च होती है उसकी छोटी बहन आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि ये उसी प्रजाति या जाति की मिर्च होती है। इसके अंदर जो तीखापन है वो थोड़ा सा कम होता है, तो आप इसको थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने में सहायक होती है, जो शायद आप नहीं जानते। और इसका अगर आप फ़ायदा जान लेंगे तो डेफिनेटली आप आगे से बाकी लाल मिर्च छोड़ के आप कश्मीरी लाल मिर्च का ही इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। आगे हम बात करेंगे कि आप इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और ये कैसे इन सारे खतरों से आपको रोकती है और कैसे इन खतरों से बचाती है, और इसके अलावा और भी दूसरे कौन-कौन से फायदे हैं जो आपको इस मिर्च से मिलते हैं या कश्मीरी लाल मिर्च से मिलते हैं। हालांकि Cayenne pepper एक मसाला है, आपके किचन में शायद पाया भी जाता हो, आप थोड़ा बहुत इस्तेमाल भी करते हो, लेकिन इसके अंदर इस केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स के अलावा विटामिन ए, विटामिन सी, बहुत सारे antioxidants, anti-inflammatory properties और उसके अलावा हीलिंग प्रॉपर्टीज भी इसके अंदर पाई जाती हैं। क्योंकि कैप्साइसिन जो है वो vasodilator का काम करता है, यानी कि blood pressure को कम करने का काम करता है, क्लोटिंग को कम करता है, Blockage को कम करता है। अब वो होता कैसे है? क्योंकि जब आप ये खाते हैं, मिर्ची जब खाते हैं, कश्मीरी लाल मिर्च खाते हैं, तो एक तो ये आपके अंदर एनर्जी प्रोड्यूस करती है। आपके अंदर जब ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो वो हीट डेवलप करती है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी का जो मेटाबॉलिक फंक्शन है वो बढ़ जाता है। जब बॉडी का मेटाबॉलिक फंक्शन बढ़ता है तो आपकी कैलोरीज जो है वो बहुत तेजी से बर्न होते हैं, और अगर आपकी कैलोरीज तेजी से बर्न होते हैं तो जो बैड फैट है वो घटने लगता है, यानी कि वो निकलने लगता है, डाइजेस्ट होने लगता है, और जो cholesterol है इसी वजह से arteries के अंदर डिपॉजिट नहीं होता है। क्योंकि इसके अंदर antioxidant, anti-inflammatory और हीलिंग properties भी पाई जाती हैं। अगर कहीं पे Artery के अंदर कोई इंजरी हुई भी है तो वहां पे एक तो इन्फ्लामेशन को कम करेगा और अपनी हीलिंग प्रॉपर्टी की वजह से उसको जल्दी से हील कर देगा, जिसकी वजह से आगे फर्दर वहां पे क्लोटिंग का खतरा कम हो जाएगा और आप बड़े रिस्क से या बड़े खतरे से बच जाएंगे। ये आपके डाइजेशन को भी बहुत अच्छे से इंप्रूव करती है और आपके लीवर के लिए भी ये बहुत अच्छी होती है, और साथ ही साथ आपको ये कई सारे कैंसर के खतरों से भी बचा के रखती है, जैसे स्किन का कैंसर हो गया, प्रोस्टेट का कैंसर हो गया और पेनक्रियाज का कैंसर हो गया। इसके खतरे को भी ये कम करती है और आपकी सेहत को और आपके स्वास्थ्य को बना के रखती है। तो ये तो हमने बात कर ली कि इसके फायदे क्या हैं और कैसे ये आपको फायदा पहुंचाती है। बात कर लेते हैं कि इसको इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। आप घर में जब खाना बनाते हैं, सिंपली जैसे बाकी मिर्च, लाल मिर्च इस्तेमाल करते हैं, पाउडर इस्तेमाल करते हैं, साबुत मिर्च इस्तेमाल करते हैं, तो अपने भोजन में, अपनी सब्जी में, सालन में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा आप इसके पाउडर को सलाद पे छिड़क के खा सकते हैं, आप फ्रूट चाट पे, फ्रूट्स पे भी इसके पाउडर को छिड़क के खा सकते हैं। और उसके अलावा आप होममेड लेमोनेड बना के या लेमन जूस बना के उसमें भी थोड़ा सा घोल बना के अपने स्वाद अनुसार इसको पी भी सकते हैं। लेकिन जो इसको सबसे अच्छा तरीका होता है इस्तेमाल करने का वो होता है कि आप इसको शहद के अंदर मिला लें, उसमें थोड़ा सा आप अदरक का जूस भी डाल दें, जिंजर जूस डाल दें थोड़ा सा अपने स्वाद के हिसाब से, और उसके अंदर आधा चम्मच आप ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को मिला लीजिए, अच्छे से पेस्ट बना लीजिए, इसको आप चाट लीजिए चम्मच, एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को, और ऊपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी लीजिए। ये ध्यान रखें कि इसको आप खाली पेट ना पिए, खाने के बाद ही पिए। खाली पेट पिएंगे तो आपको एसिडिटी या पेट में जलन हो सकती है।
तो अगर आप इसको लगातार इस्तेमाल करेंगे, आपने अगर दो महीने इसको इस्तेमाल किया तो आप देखेंगे कि आपका कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम हो गया है। और अगर आप आज की डेट में अपना लिपिड प्रोफाइल करा लेते हैं तो डेफिनेटली दो महीने बाद आपके जो कोलेस्ट्रॉल के लेवल्स हैं वो बेहतर हो जाएंगे। जो आपका एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है, वीएलडीएल कोलेस्ट्रॉल है वो घट जाएगा और जो एचडीएल कोलेस्ट्रॉल है उसकी मात्रा अच्छी होगी। तो आप ज़रूर अपना लिपिड प्रोफाइल पहले कराएं, इसको इस्तेमाल करें और उसके बाद दो महीने बाद फिर से रिपीट कराएं। उसके बाद कमेंट करके बताएं कि आपको कितना फ़ायदा मिला। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, शेयर कर लें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो दैट इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहे। Thank you.